जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों आज बात करेंगे एक बहुत ही ज़्यादा रोचक, बहुत ही ज़्यादा अजीब फैसले के बारे में जो कि AMERICA ने रूस को लेकर लिया है। अब दोस्तों ये फैसला बहुत ही ज़्यादा रोचक और बहुत ही ज़्यादा अजीब क्यों है, क्यों इस पर विश्वास करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, इसी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। EUKRAINE को पहले तो AMERICA ने धोखा दिया ही था, क्या एक बार फिर से बहुत ही बड़ा धोखा यहाँ पर EUKRAINE को दे दिया गया है, इसके बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, जब से रूस ने EUKRAINE पर हमला किया था तब से लेकर अब तक AMERICA भारत सहित बहुत सारे देशों पर इस बात का लगातार प्रेशर बना रहा है कि रूस से वो संबंध तोड़ दें, रूस के साथ कोई भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट ना करें, रूस से दुश्मनी कर लें, AMERICA से दोस्ती करें। हालाँकि दोस्तों भारत ने तो AMERICA की एक भी नहीं सुनी और रूस से अपनी दोस्ती लगातार जारी रखी, लेकिन दोस्तों बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं, दोस्त हैं जिन्होंने AMERICA के चक्कर में आकर और रूस के साथ अपने संबंध तोड़ लिए और अपना नुकसान भी करा लिया। लेकिन फिलहाल यहाँ पर AMERICA ने क्या किया, चलिए उसके बारे में बताता हूँ। अब दोस्तों AMERICA की वजह से खासतौर से देखते, देखिए रूस ने जो EUKRAINE पर आक्रमण किया, इन्वेजन किया, उसकी वजह से तो दुनिया में महँगाई बढ़ी, मार्केट शेयर प्राइस जो है वो नीचे गिरे, तेल और गैस ये सब के भाव जो है बहुत बढ़े, पूरी दुनिया पर खतरा मंडरा गया। लेकिन साथ-साथ उनमें से एक कंट्री AMERICA भी ऐसा है जिसकी वजह से ये सब महँगाई जो है बढ़ी है और शेयर मार्केटिंग के प्राइस नीचे आए हैं, क्योंकि इसने पूरी दुनिया पर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर बनाकर रख दिया कि भैया रूस के साथ सारे के सारे संबंध आप तोड़ लीजिए। हाल फिलहाल में ऐसी घटना एक देखने को मिली जब अभी केवल 2 से 3 दिन पहले यहाँ पर क्या हुआ, चलिए इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ। European Space Agency ends cooperation with Russia over Mars rover mission. The European Space Agency यानी ESA has officially ended its cooperation with Russia on the ExoMars mission to find on the red planet. The news announced by ESA chief on the Tuesday follows the suspension of the program in March due to signed, uh, due to rising tension between Russia and West over the war in EUKRAINE. अब दोस्तों यूरोपियन यूनियन ने क्या किया, इनका अगले महीने एक कंबाइंड मिशन जाने वाला था मार्स, मार्स पर, जहाँ पर दोस्तों यहाँ पर रेड प्लेनेट पर, जहाँ पर जाकर ये वहाँ पर क्या चलाने वाले थे, ये रोवर चलाने वाले थे, मतलब एक कंबाइंड मिशन था। लेकिन दोस्तों यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने कहा, क्या कहा, क्योंकि रूस ने EUKRAINE पर आक्रमण कर रखा है और AMERICA लगातार यूरोपियन कंट्रीज पर यह प्रेशर बना रहा था कि वो रूस के साथ संबंध तोड़ दें, तो दोस्तों यहाँ पर यूरोपियन एजेंसी ने रूस के साथ ये संबंध तोड़ दिए। इससे क्या हुआ, यूरोप को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ, क्योंकि दोस्तों जो RUSSIA है वो तो अपने आप में बहुत स्ट्रॉन्ग स्पेस में है ही, लेकिन दोस्तों यूरोप का ये जो मिशन है ये पूरे का पूरा फेल हो गया और इसकी वजह से यूरोप को जो है एक बहुत ही बड़ी हानि उठानी पड़ेगी। RUSSIA को तो इस कंपैरिजन में बहुत ही कम हानि यहाँ पर उठानी पड़ेगी। लेकिन हुआ क्या, इसके अगले ही दिन एक अनाउंसमेंट आया AMERICA से, और दोस्तों इस अनाउंसमेंट को सुनकर पूरी के पूरा जो यूरोप है वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गया और पूरी दुनिया भी परेशान है। इस जो अपडेट ये आया कि in space US Russia cooperation finds a way forward. और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर आप सीधा-सीधा देख रहे हैं, बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स की मैंने यहाँ पर देखी, US to resume international space station flights with Russia, यानी दोस्तों यूएसए जो है अब वो RUSSIA के साथ इंटरनेशनल जो फ्लाइट्स हैं वो शेयर करेगा। An image release by the Roscosmos of Anna Kikina, Russian astronaut who will join American astronaut on the next SpaceX mission to the International Space Station. यानी दोस्तों AMERICA ने अपने हितों को देखते हुए खुद जाकर, AMERICA खुद RUSSIA के पास गया, यहाँ पर RUSSIA AMERICA के पास नहीं आया, वो RUSSIA से जाकर बोला कि भैया हम आपके साथ ये ये जो स्पेस में है अपना जो ये प्रोग्राम है ये साझा करना चाहते हैं, हमारे साथ इस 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 प्रोग्राम को करो और हम इस मामले में आपसे हाथ मिलाते हैं। और इस तरह से जो AMERICA है उसने RUSSIA से जाके हाथ मिला लिया। अब दोस्तों ये वैसे कोई नई बात नहीं है, AMERICA आज तक अपने हितों के लिए दुनिया को पागल बनाता रहा है। EUKRAINE को भी बहुत पागल बनाया था उस समय पर जब EUKRAINE पर लगातार AMERICA ये दबाव बना रहा था कि आ, आ, जो है नाटो में आप आकर इन्वॉल्व हो जाओ, जिसकी वजह से EUKRAINE ने AMERICA और यूरोपियन कंट्रीज के विश्वास में आकर ये जिद पकड़ ली थी कि वो नाटो में इंक्लूड होगा। लेकिन दोस्तों उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ आप सभी देख सकते हैं, रूस ने हमला कर दिया और उसके बाद AMERICA बिल्कुल सीधा हो गया और यूरोपियन कंट्रीज जो हैं उन्होंने भी कोई खास देश खास साथ EUKRAINE का नहीं दिया। और AMERICA पूरी दुनिया पर जहां पर रूस से अलग थलग होने के लिए प्रेशर बनाता रहा, वहां पर क्या हुआ दोस्तों, वहां पर फाइनली AMERICA ने और RUSSIA से जाकर हाथ मिला लिया अपने हितों के लिए। दोस्तों ये कितनी बड़ी बात है, क्या इस पर विश्वास करना आसान है किसी के लिए? लेकिन दोस्तों यही सच है। इसी के साथ साथ दोस्तों ये लेटेस्ट अपडेट्स पाते रहने के लिए आशा करता हूँ ये अपडेट आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। इसी के साथ साथ अगर आपको घर से काम करके डेली बेसिस पर 10 से 20 मिनट काम करके एक ज़बरदस्त अर्निंग डेली बेसिस पर अर्न करनी है तो इसके लिए इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक मैंने दिया है। सबसे पहला जो लिंक है इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसे ज्वाइन करें और Telegram Channel को ज्वाइन करने के बाद वहाँ पर नीचे के दो से तीन मैसेज छोड़ने के बाद ऊपर की तरफ आपको एक मैसेज मिलेगा जिसमें लिखा हुआ है sign up with Binance auto trading और एक लिंक भी दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके Signup कर लें। Binance auto trading के साथ Signup करने के बाद उसी मैसेज के ऊपर की तरफ आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें पूरी डिटेल दी गई है कि इसे एक्टिवेट कैसे करना है और काम कैसे करेगा। वीडियो देखने के बाद इसे एक्टिवेट कर लें। थैंक यू दोस्तों, ऑल the very best. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। लेटेस्ट crypto अपडेट्स पाते रहने के लिए थैंक यू.